ततकाल न्यूज लाइफ के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन प्रिस कीजिए नमस्कार मैं हूँ सोनिका और आप देख रहे हो ततकाल न्यूज लाइफ अफगानिस्तान पर तालिबान के कबजे के बाद से इस देश में सब कुछ बदल गया है जादा से जादा लोग बस किसी तरह से देश छोड़ना चाहते है अफगानिस्तान ने निकलने के बस एक ही रास्ता बचा है काबूल एरपोर्ट यहां की सुरक्षा अमेरिकी सनिकों के पास है काबूल एरपोर्ट पर करीब धाई लाग से लोग की भीड है जो अफगानिस्तान छोड़कर जाना चाहते है हालत यह है कि एरपोर्ट पर भूके पैसे इंसान दम तोड़ रहे है इस बिच बड़ी खबर आई है कि एरपोर्ट पर खाना और पानी के दाम आसमान छू रहे है यहां एक पानी की बोतल 40 डॉलर यानि 3000 रुपे के मिल रही है जबकि चावल की एक प्लेट के लिए 100 डॉलर यानि 7500 रुपे खर्च करने पड़ेंगे एरपोर्ट पर पानी या खाना कुछ भी खरीदना हो तो यहां अफगानिस्तान की करनसी नहीं ली जा रही सिर्फ डॉलर में ही पेमेंट स्विकार किया जा रहा है ऐसे में अफगानियों की मुश्किले आप समझ सकते है अफगानिस्तान से आए लोग बताते हैं कि काबूल में घर से एरपोर्ट पहुचने के लिए 5-6 दिन लग गए क्यूंकि शहर में एरपोर्ट तक तालिबान का पहरा है तालिबान गोली बारी से दर्शत मची है और हज़ारों की भीड को पार कर एरपोर्ट के अंदर जाना डेड़ी खीर है अगर एरपोर्ट के अंदर चले भी गए तो प्लेन मिलने में 5-6 दिन लग जाते है महज बिस्किट नमकीन से गुजारा करना पर रहा है खाने पिने की इतनी कीमत होने से उनके दिक्कते और भी बढ़ गई है अफगानिस्तान की हालत ये है कि बच्चे का माता पिता के भी अफगानिस्तान छोड़ रहे है खाना पाने की कीमत इतनी जादा बढ़ने से भूके लोग तडप रहे है उनका होसला अब जवाब देने लगा है शरीर कमजोर पड़ रहा है और वो बेहोश होकर गिर रहे है ऐसे में तालिबान लोगों की मदद करने के बज़ाए उन्हीं डरा रहा है मार पीट कर रहा है काबूल एरपोर्ट के बаहर मची अफरा तफरी में अब तक 20 लोग मारे जा चुके है काबूल में अब तक 28,300 लोग सुरक्षित बाहर निकाले जा चुके है और करीब 6,000 अमेरिकी काबूल पाए गए है जिसमें से साड़े चार हजार लोगों की सुरक्षा बाहर निकाल लिया गया है हाल ही में तालिबान ने कहा था कि अगर अमेरिका अपना अभियान 31 अगस्त तक खत्मन नहीं करता है तो उसका अंजां बुरा होंगा